नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। तो इसके अंदर हमें क्या दिया गया है, इसके अंदर हमें दिया गया है कि जो साइड ए बी है of a parallelogram A B C D, तो पैरेललोग्राम ए बी सी डी दी गई है और उसकी जो साइड ए बी है, अब यहाँ पर देखिए फिगर में ए बी सी डी ये क्या है पैरेललोग्राम, और उसकी जो ये साइड ए बी है उसको आगे की तरफ बढ़ाया गया है टू एनी पॉइंट पी। अब इस ए बी साइड को आगे पी की तरफ बढ़ा दिया है। ए लाइन थ्रू ए, अब एक लाइन है जो ए से और पैरेलल टू सी पी, इस सी पी के parallel, a line through A और इस सी पी के parallel meets at meets C B produced at Q, यानी कि ये जो है सी बी इसको हम आगे की तरफ बढ़ा दें, ए को जो है ए से हम सी पी के बिल्कुल पैरेलल लाइन ले लें तो सी बी को आगे बढ़ाएंगे, सी पी के बिल्कुल पैरेलल लाइन जो ले रहे हैं हम ए से, तो वो जो है ये, ये दोनों लाइन जो है यहाँ पर मीट करती हैं, तो यहाँ पर ये क्यू पॉइंट हमें मिलता है। And then parallelogram P B Q R, ये जो पैरेललोग्राम है पी बी क्यू आर ये कंप्लीट हो जाती है, यानी कि ये बन जाती है हमारे पास। हमें क्या बताना है, show that area A B C D, जो एरिया है ए बी सी डी यानी कि ये जो एरिया है area of P B Q R के बराबर है, पी बी क्यू आर के बराबर है, तो ये एरिया हमें बताना है। अब यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना है, ये जो पैरेललोग्राम दी गई है ए बी सी डी और पी बी क्यू आर, यहाँ पर हम इनका डायगोनल ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक डायगोनल ले लिया, यहाँ पर भी हम एक डायगोनल बना लेते हैं जो कि इसको बराबर हिस्से में बांट देगा ऊपर और नीचे। अब इसका मतलब क्या है, अगर हम यहाँ पर इस तरह से लिख लें, मान लीजिए आप पैरेललोग्राम ले रहे हैं ए बी सी डी, तो parallelogram A B C D की बात करते हैं, इसके अंदर क्या किया हमने, डायगोनल ले लिया ए सी, ए सी डायगोनल लिया यानी कि इसने आधा आधा इसको बांट दिया। यहाँ पर ऐसा क्या कर सकते हैं हम, क्या लिख सकते हैं, जो एरिया ए बी सी है, जो एरिया ए बी सी यानी कि नीचे वाली ट्रायंगल का एरिया है वो इस पूरी पैरेललोग्राम के हाफ होगा, क्योंकि ये जो डायगोनल है इसको आधे में बांटता है। तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, ये हाफ जो होगा area A B C D जो पैरेललोग्राम है उसके हाफ एरिया के बराबर होगा। इतना क्लियर है। तो ये फर्स्ट रिलेशन हम ले लेते हैं। इसी तरह से सेम काम हमें बी जो बी पी आर क्यू इस ट्रायंगल के पैरेललोग्राम के अंदर करना है, जो पैरेललोग्राम है पी बी क्यू आर कह लीजिए, पी बी क्यू आर इसके अंदर करना है। यहाँ पर क्यू पी डायगोनल है जिसने इसको दो हिस्सों में बांटा है, और यहाँ पर इसी तरह से जो पी बी क्यू ये वाली ट्रायंगल ले लेते हैं, पी बी क्यू ये जो है इसका जो एरिया है, कोई भी ट्रायंगल ले सकते हैं हम, लेकिन प्रूव करने के लिए हमें करना पड़ेगा। एरिया जो है पी बी क्यू ये किसके बराबर हो जाएगा, हाफ इस पैरेललोग्राम के एरिया के, यानी कि एरिया कौन सा है हमारे पास, बी पी आर क्यू कह लीजिए या फिर पी बी क्यू आर कह लीजिए, कुछ भी कह लें। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बी पी आर क्यू, ये हो गई हमारे पास रिलेशन सेकंड। इतना क्लियर है।
अब यहाँ पर देखिए और चीज़ हम क्या देख सकते हैं अकॉर्डिंग टू जो बेसिक हमने पढ़े हैं। यहाँ पर देखिए ए सी क्यू, ये जो ट्रायंगल है ध्यान से देखिए, triangle A C Q, A C Q, और इसी तरह से जो ये ट्रायंगल है A Q P and triangle जो है ए क्यू पी। अब देखिए ये ए क्यू सेम बेस है दोनों के लिए, ए सी क्यू और ए क्यू पी के लिए ये ए क्यू जो है सेम बेस है, और बिटवीन द पैरेलल भी है ए क्यू और सी पी, इन पैरेलल के बीच में भी हैं ये दोनों ट्रायंगल। इसका मतलब क्या है, इन दोनों ट्रायंगल का एरिया बराबर हो जाएगा। तो ये भी हमने पहले पढ़ा था, अगर सेम बेस हो और इन बिटवीन द पैरेलल हो तो दोनों ट्रायंगल का एरिया बराबर हो जाता है। अगर दो ट्रायंगल हैं, एरिया ए सी क्यू का ए क्यू पी के बराबर है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये जो हमने रिलेशन बनाई है इसमें से ये जो एरिया है ए बी क्यू इसको माइनस कर देते हैं दोनों तरफ। देखिए क्या होगा, ये प्रूव करने के लिए हमें करना पड़ रहा है सब। तो एरिया जो ए सी क्यू है इसमें से एरिया ए बी क्यू का माइनस कर देते हैं, ए बी क्यू का। अब क्या होगा देखते हैं, एरिया जो है ए क्यू पी में से इस तरफ भी हमने क्या किया, एरिया ये ए बी क्यू माइनस कर दिया, ए बी क्यू माइनस कर दिया। अब क्या होगा देखिए, ए सी क्यू में से इस एरिया को माइनस कर दें ए बी क्यू को, तो क्या बचा, ए बी सी ट्रायंगल का एरिया बचा। तो यानी कि जो एरिया ए बी सी है वो किसके बराबर आ जाएगा, इसके लिए अगर ए क्यू पी में से ये जो है इसमें से ए बी क्यू को माइनस कर दें तो क्या बचेगा, पी बी क्यू, यानी कि ये और ये आमने सामने वाला एरिया बच जाएगा। एरिया ये क्या आ गया हमारे पास, ए क्यू पी में से हमने ए बी क्यू को घटा दिया तो यहाँ पर बचा हमारे पास पी बी क्यू, तो पी बी क्यू ये बचा। अब ये जो है हमने ऊपर क्या निकाला था, देखिए एरिया ए बी सी किसके बराबर है, हाफ जो एरिया है ए बी सी डी का, और एरिया बी पी क्यू किसके निकाला था, जो half B P R Q का है। तो अब देखिए अगर हम इनको ये यहाँ पर देखें तो इसमें क्या होगा, ये दोनों हमने बराबर प्रूव कर दी, ये दोनों अगर बराबर हैं तो ये एरिया भी बराबर होंगे, अगर हाफ हाफ है तो हाफ हाफ बराबर हैं। इसी तरह से अगर कंप्लीट भी लेंगे हम एरिया ए बी सी डी का तो वो किसके बराबर आ जाएगा, हमारा area B P R Q के बराबर आ जाएगा, या पी बी क्यू आर कह लीजिए। यही चीज़ तो हमें प्रूव करनी थी क्वेश्चन में, यही तो हमें प्रूव करना था। तो इस तरह से स्टेप वाइज चलकर हम इसको प्रूव कर सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।